मुषिन एक बार फिर आप लोगों के खिद्मत में हाफिर है दोस्तो आज की जो मेरी वीडियो है वो हमारा एक बिजनिस मैंतिमेटिक्स इन स्टैटिस्टिक्स उसका हमारा जीडिवी आया हुआ जीडिवी नंबर टू है तो उसके हवाले से है तो आईए हम लग देखते हैं कि जीडिवी है क्या असल में बिफोर स्टाटिंग अबर वीडियो हमारी वही एव यूजिल पुरान मेडियन एंड मिड एज एंड मिड रेंज हमने इसमें यह कल्कुलेट करना है सास्ट क्या है जी अबुक्लेट है ट्वेल पेजिस विद दे फॉलोविंग नंबर आफ दा वर्ड के बारां पेजिस हैं उनके उपर कितने वर्ड़ हैं जी असाफ पेज पर है टू सेवन वन फरिया सारे पिजिव सह इसमें रुचे करना किया है वाइं वम्ने हमें इल्सक्राइव पार प्र पीज और से के हौले से सिकंड खेंड आउल शर्ड मेलिजं पर दावेलियो इसमें हमारे पार 10 है 13 है 14 है 12 है 13 है 19 है 22 है 23 है 24 है इनके हमने यह तीनों चीज़े निकाल नहीं है कमिटियन, मिडाइजिन, एंड मिड रेंज दोस्तों इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले वेरियंस और स्टेंडर्ड एवियेशन उसका मैंने फॉर्मूला लिख दिया है कि इसमेशन एक्स माइनस एक्स बार और इसका अगर हम स्केर रूट ले लेंगे तो अगर इनका सम होगा और उसको होल को डिवाइड करेंगे एंड माइनस वन के साथ तो हमारे पास यह वेरियंस आ जाएगा और इसी का अगर हम जज़र ले लेंगे स्केर रूट ले लेंगे तो वह हमारे पास उसका स्टेंडर्ड एवियेशन आ जाएगा अब मारे पास एक्स क्या है जी हेक्स में लेके हुई हमने जो वर्ड पर पेज यह में दिये हुए हैं मतलब 271, 354, 296, 301, 333, 326, 285, 298, 327, 316, 287, 314 तो यह सारा जो टोटल बनता है वो हमारे पास 34, 23 बनता है अब हमने क्या करना है अब हमने एक्स माइनस एक्स बार निकालना है तो एक्स माइनस एक्स बार निकालने से पहले हमें एक्स बार चाहिए होगा क्यूंकि एक्स तो हमारे पास है उसमें से एक्स बार हमने निकालना है तो X बार निकालने के लिए हम क्या करते हैं X देखें हमारे पाफ 34, 23 आ गया N जो है N नमबर्स हैं असलां 1, 2, 3, 4 यह है टोटल इसी तरह 12 तक है मतलब 12 नमबर्स है तो 12 हमारे पाफ N आ गया X बार निकालने के लिए हम क्या करेंगे X और उसको हम डिवाइड करेंगे divided by N तो वो हमारे पाफ X बार आ जाएगा तो वो हमारे पाफ 24, 23 है 34, 23 को हम डिवाइड करेंगे 12 के साथ तो हमारे पाफ X बार जो है वो 280 शरी या 25 आ गया अब यह जो हमारे X बार निकाला है तो इससमें हमारा जो formula है एक्स-कस बार तो हम इसको एकस डेक्स हमार पार 2 सो इकरतर मार एक्स बार दुपर जवाब आ गया माइनस 14 इशारिया टुपाइज उसके बात इसके बास तेन सो चोवएन इचाय नहीं है, 354 माइनस 252 इशारिया प्रचिस तो हमारे पास 68.75 आ गया जी उसके बाद 296-215 इशरिया पचिस हमारे पर 10 इशरिया पूशतर आ गया 301-215 इशरिया पचिस तो हमारे पाitel 15 इशरिया पिशतर आ गया जो 2467 इशरिया पिशतर आ assuming 376-255 इन जा गया इसके बाद इसी तरह 285 में से अगर हम माइनस करेंगे 285 इशारिया पचिस तो हमारे पाफ जो जवाब आएगा वो माइनस 0 इशारिया पचिस का आएगा इसके बाद 298.2,85 तो हमारेरे 27,75 तो 1.74 मैंस 245, 25-2.75 बाड़े पास आ जाएगा तो यह हमारा x-x-bar आ जाएगा जी अब हमने क्या करना है इनको एक तो sum करने और sum करने के बाद इनका square root लेना है तो हमने यह जो x-x-bar का square root लेना मतलब minus 14 शरीय पच्शिस का अगर हम square root लेंगे तो वह 203 आ जाएगा 68 शरीय पजहतर क्या तो 47, 27, 27 uard 2.25 हमारे पास 0.06 अगया 12 शरीय पजहतर का егоということ 17,43 आ गया और इस इतना 30.75 का हमारे पाँ 946 इतना 1.75 का 3.06 आ गया और 28.75 का 827 आ गया अब हमने इनका सब का सम करना है क्योंकि हमें सम X-X बार और इसका स्केर रूट चाहिए तो हम जब इनका सम करेंगे तो हमारे पास यह आगा मतलब यह सास्ट वाला सम इन्टू X-X बार और इसका स्केर रूट पी है मारे पास जवाब आ गया जी 12,6 12,914 इस यह जादिया 75 तो हम क्या करेंगे इस वेलियूस का अपने फार्मूला के अंदर पूट करेंगे यहां पे जैसे मैंने पूट किया है जी सम X-X बार इसका स्केर रूट और डिवाइड़ बाइन माइनस वन तो यहां पे 12,914 आ गया माइनस 75 पीज़ातर आ गया और डिवाइड़ बारा इन बारा है हमरे पर minus one minus one करेंगे 11 बन जाएगा तो हम इसको divide करतेंगे 12,914 को इशारीय पीज़तर को divide करेंगे 11 के साथ तो हमरे पर 11.74 जो है वो इसका variance आजाएगा यह हमारा first जवाब बन जाएगा variance इसके बाद हमने standard deviation कैलकुलेट करने तो मैंने यह बताया था कि अगर हम वेरियस का स्केयर रूट ले लेंगे जवब ले लेंगे तो वह हमरे पास स्टेंडर्ड डेविएशन बन जाएगा तो इसी तरह हमने इसको 11 शरीय चुहतर का जब हमने स्केयर रूट लिया तो वह हमारे पास जवाब जो है वह 24 शरीय चबिफ आ गया तो 34 शरीय चबिफ जो है वह वह डाटिव इस्टेंडर्ड डेविएशन ऑस पेजिव भोजों में ट्रॉइल पेजिव दिये गये उनका इस्टेंडर्ड डेविएशन अगया तो यह हमारा वेडियेंस एंड डेविशन यह हमारा कॉस्चन नमबर बन अब हम कॉस्चन नमबर टू की तरफ चलते हैं उस जिसमें हमें तीन चीवे थी पूछी गयी थी एक फास्ट उसमें मेडियन ता मीडिएज था और लास्त वाला जो है मिड्रेंज था तो अब हम मेडियन फाइंड करेंगे मेडियन करने का जो सॉर्मूला है उस कर में सबसे पहले के n प्लस 1 डिवाइड़ बाइ 2 और टी एच लगा दिया कि जो जवाब आएगा वो टी एच वैल्यू होगी तो यहां पर न हमारे पास 9 है इसके साथ हमने प्लस 1 किया दिवाइड़ बाइ 2 किया मतलब प्लस 1 करेंगे तो 10 डिवाइड़ बाइ 2 तो 5 वैली जो है बैटिव मीडियन वैसे भी अगर हमारे पास मतलब यह ताक अदाद हो तो जो सेंटर वाला होगा वह हमारा मतलब मीडियन होता है कि उससे आधी वैल्यू इधर हो जाती है और अध 1413 1419 2223 24 तो इसमें फित न 27 पर जो 14 आता है तो 14 जो है वह हमारा मीडियन होगा और ही यह हमारीwiąz क्रिंट्रियू है को यह हमारे स्थ वैलियू है तो यह हमारा जवाव औगा यह है क्वार्टल अपर का सफ्क्रिक्वार्मेंट अब जो सेकंडलर क्वायर्मेंट है हमारी इस 10 है, 12 है, 13 है, 13 है, 14, 19, 22, 23, and 24. अब, जो quartile 1 होता है, वो हमारा almost median होता है, जो quartile 3 है, वो हमारा number of fringe होता है. तो इसमें, जो है, हमारा पार quartile 1, वो हमने पीछे find किया, 14 है, और quartile 3, number मतलब हमारे वो 9 है. तो इसमें हमने Q1 plus Q3 divided by 2 करना है, formula F के अंदर हमने value put की Q1 हमारे पाफ 14 है, और Q3 जो है, वो 9 है. तो यह हमारे पाफ 23 बन गया, और divided by 2 किया, तो हमारे पाफ जो जवाब आया, वो है, 11 शरिया 5. तो यह हमारे question number 2 की जो second requirement है, mid-heighting, वो हमने find किया, वो हमारे पास आ गया, 11 शरिया 5. अब इसकी last requirement है, वो है mid-range की, कि हमने mid-range find करनी है, वो ही number है, जी हमारे पाफ formula क्या है, mid-range find करने का, वो है, maximum value, जमा minimum value divided by 2. अब यहां पर, सबसे पहले, मैंने यहां पर range भी वैसे calculate कर दी है, जो इसमें required नहीं है, तो range भी आप calculate कर सकते हो, तो range is equal to maximum value minus minimum value, तो इसके अंदर हमें जो values दीगे 10, 12, 13, 13, 14, 19, 22, 23 and 24, इसमें देखे maximum value 24 है, और minimum value हमारे पाफ 10 है, तो range हम find करने के लिए maximum value minus minimum value, तो maximum 24 है, minus 10 करेंगे, तो हमारे पाफ 14 जो है, वो range का answer आजएगा, अब हमने find करना है mid-range, अब mid-range का जो formula है, वो है maximum value plus minimum value और divided by 2, तो हमारे पाफ maximum value जो है, वो 24 है, और इसके साथ plus करेंगे 10, minimum value को और divide करेंगे 2 के साथ, तो 24 plus 10, 34 हो गया, तो 17 जो है, वो हमारे पाफ अंसर आगया, और 17 जो है, वो ही हमारा जवाब है, दोस्तों, ये थी हमारी assignment, बलके GDB, GDB no.2, जो है MTS 302 का, उमीद है आप लोगों को clear हो गया होगा, अगर कहीं पर plus minus में को गलती आई है, तो आप उसको अपनी end पर ठीक कर लेजिए, वैसे मैंने कोशिश की है, कि यहां पर यह सारी calculations ठीक ही दीए, दोस्तों, उमीद है आप लोगों को मेरा चैनल पसंदाया होगा, और आप मेरे चैनल से काफी कुछ सीख भी रहे होंगे, मेरा चैनल देखते रही है, दोस्तों से share कीजिए, अगर कुछ समभाई नहीं आता तो comment कीजिए, और जिन दोस्तों ने subscribe नहीं की है, वो जुल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी हराने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके, थेंक्यू वेरी मच्छ दोस्तों, मुफिन भाई को इजावत दीजिए, अलाहाफिज!